हे गाइज, C language की सीरीज में आज हम देख रहे हैं Lecture 1 का Part:3। आज की क्लास का हमारा ऑब्जेक्टिव है किस तरह से एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है और हम C language की मदद से सॉफ्टवेयर कैसे बनाते हैं। इस स्क्रीन में आपको अपने कंप्यूटर के तीन इम्पोर्टेंट हार्डवेयर नज़र आ रहे हैं। लेफ्ट में प्रोसेसर दिखाई दे रहा है, जिनके अंदर आपको memory unit, control unit and arithmetic and logic unit दिखाई दे रहा है। बीच में है रैम, राइट मोस्ट में है हार्ड डिस्क। जब एक प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है, रन कराते हैं, तो क्या-क्या होता है इन हार्डवेयर के साथ आज आपको समझना है। मान लीजिए जैसा कि हमने Lecture 1 के Part:2 में पढ़ा था, अगर आपने पिछला दो पार्ट नहीं देखा है तो कृपया उसे जाकर देख लें, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। जैसे कि हमने पिछले पार्ट में पढ़ा था कि सॉफ्टवेयर का मतलब होता है ई एक्स ई फाइल। अगर आपको किसी को सॉफ्टवेयर देना है, अगर आपने C language में Programming करी है, सॉफ्टवेयर बनाया है, तो आप अपने कस्टमर को क्या देंगे? एक ई एक्स ई फाइल देंगे। वो ई एक्स ई फाइल ही आपका सॉफ्टवेयर है। जब वो सॉफ्टवेयर चलाएगा कैसे? पहले तो जो आपने जो फाइल उसे दी है that is E x E file, और ये फाइल उसने अपने कंप्यूटर के हार्ड डिस्क में इंस्टॉल कर लिया है। इसको हम बोलेंगे कि उसने अपने कंप्यूटर में फाइल को सेव कर लिया है। और जब वो इस प्रोग्राम को चलाना चाहेगा तो इस पर करेगा डबल क्लिक। डबल क्लिक करेगा तो जैसे ही इस पर डबल क्लिक होगी तो इसकी एक कॉपी बनेगी और वो कॉपी लोड होगी उसके रैम में। रैम में लोड होने के बाद यहाँ ये पॉइंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जब भी कोई प्रोग्राम स्टार्ट होता है तो वो सबसे पहले रैम में लोड होता है। कोई भी प्रोग्राम रैम में लोड हुए बिना रन नहीं होता है, यानी कि सारे एक्टिव प्रोग्राम्स रैम के अंदर हैं। हार्ड डिस्क से सिर्फ इस प्रोग्राम की एक कॉपी आती है, क्योंकि रैम एक वोलेटाइल मेमोरी है, क्योंकि रैम के अंदर से कोई भी डेटा अगर वैनिश होता है तो भी वो हार्ड डिस्क के अंदर डाटा प्रिजर्व रहेगा। रैम के अंदर बहुत सारे प्रोग्राम जो एक्टिव हैं उनकी मेमोरी मिली हुई है और कुछ मेमोरी एरिया हो सकता है कि खाली हो। ये ऑपरेटिंग सिस्टम की जिम्मेदारी है कि आपके प्रोग्राम को चलाने के लिए एलोकेशन करवाएं। इसी को हम कहते हैं मेमोरी मैनेजमेंट। एक बार हमारे प्रोग्राम को मेमोरी मिल जाए तो अब हमारे प्रोग्राम के मेमोरी का एग्जीक्यूशन होना स्टार्ट हो जाता है। जैसे प्रोग्राम में क्या है, बहुत सारी इंस्ट्रक्शन 16 बिट के आर्किटेक्चर के हिसाब से हमारे इस प्रोग्राम के अंदर बहुत सारे 0 1 हैं। जो पहले 16 0 1 है वो पहली इंस्ट्रक्शन है। इसी तरह से अगली 16 0 1 दूसरी इंस्ट्रक्शन है और एक के बाद एक कई सारी इंस्ट्रक्शन हमारे इस प्रोग्राम में लिखी गई हैं।
तो एक इंस्ट्रक्शन का साइज फिक्स है कि यह सोलह बिट है। अब ये इंस्ट्रक्शन कैसे एग्जीक्यूट होगी? तो पहले इंस्ट्रक्शन हमारे प्रोग्राम की ये जाएगी प्रोसेसर के पास, क्योंकि प्रोसेसर के पास होता है मेमोरी, जहाँ पे बहुत सारे छोटे मेमोरी डिवाइस होते हैं। ये मेमोरी डिवाइस रजिस्टर कहलाते हैं। इन रजिस्टर में से एक रजिस्टर होता है इंस्ट्रक्शन रजिस्टर। इंस्ट्रक्शन रजिस्टर में इंस्ट्रक्शन जाकर स्टोर हो जाएगी। अब 16 बिट के आर्किटेक्चर के हिसाब से जो प्रोसेसर के अंदर जो इंस्ट्रक्शन रजिस्टर होता है वो भी 16 बिट का रजिस्टर होता है। ये 16 बिट 1601 इसी में लिखा है कि क्या करना है कंप्यूटर को। कंट्रोल यूनिट एक सर्किट है प्रोसेसर के अंदर जिसका काम है कि इस इंस्ट्रक्शन को पढ़ना, कोड करना, समझना कि क्या मीनिंग है। तो वो ए एल यू को सिग्नल देगा कि अभी तुमको ये काम करना है, क्योंकि ए एल यू बहुत सारे कैलकुलेशन करने का जिम्मेदार है। ए एल यू ही वो सर्किट है आपके प्रोसेसर के अंदर जो बहुत तरह का कैलकुलेशन परफॉर्म करता है। अब ए एल यू अपने मर्जी से कुछ करेगा तो नहीं, कंट्रोल यूनिट उसे जैसा जैसा बोलेगा वैसा वैसा करेगा। और कंट्रोल यूनिट को इंस्ट्रक्शन को रीड करने के बाद ए एल यू से कह रहा है कि ए एल यू को क्या काम करना है। ए एल यू इस इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट कर देगा और इस तरह से पहली इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगी। बारी बारी से सारी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट होगी और इस तरह से जब सारी इंस्ट्रक्शन एग्जीक्यूट हो जाएगी तो हमारा प्रोग्राम एंड हो जाएगा। अभी हमने देखा कि किस तरह से एक सॉफ्टवेयर रन किया जाता है और हार्डवेयर के अंदर क्या-क्या चेंजेज होते हैं। इससे पहले भी हमने दो लेक्चर बनाई है, अगर आप वो दो लेक्चर नहीं देखे हैं तो कृपया उसे जाकर लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उसे जाकर देख लीजिएगा, तभी आपको ये आगे समझ में आएगी। तो आगे करते हैं। आज हम अब हम देखते हैं सॉफ्टवेयर बनाते कैसे हैं। हमें बनाना है एक ई एक्स ई फाइल, क्योंकि ई एक्स ई फाइल ही एक सॉफ्टवेयर है। मान लेते हैं कि हमको जो सॉफ्टवेयर बनाना है उसका नाम है सम डॉट ई एक्स ई। पर इस फाइल को बनाने में दिक्कत ये है कि ऑपरेटिंग सिस्टम डिपेंडेंट लैंग्वेज में है। इसका मतलब अगर यह फाइल डॉस ऑपरेटिंग सिस्टम के समझने लायक है तो किसी और ऑपरेटिंग सिस्टम के समझ में नहीं आएगी। यह फाइल को अगर मैं बनाता भी हूँ तो ये केवल डॉस पर चलेगी, यह फाइल को और किसी ऑपरेटिंग सिस्टम पे चलने लायक नहीं रहेगी। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम डिपेंडेंट कोड है, इसीलिए C language में जब भी सॉफ्टवेयर बनाया जाता है तो सॉफ्टवेयर पार्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से बनाया जाता है। तो अगर मैं ये लैंग्वेज सीख भी लूँ जीरो वन की भाषा में जिसमें ई एक्स ई फाइल बनी है, तो प्रॉब्लम ये है कि किसी एक ऑपरेटिंग सिस्टम को ही समझ में आएगी, तो मुझे अलग-अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से अलग-अलग coding सीखनी पड़ेगी।
इसे आसान तरीका ये है कि हम एक आसान सा लैंग्वेज सीख लें, जो है C language. C language में हम coding करेंगे और ये coding से जो फाइल बनती है उसको बोलते हैं सोर्स फाइल। इस फाइल का एक्सटेंशन डॉट सी होगा। ये फाइल में हमने C language से वो लिखा है जो हमें मशीन से करवाना है, लेकिन ये सॉफ्टवेयर नहीं है क्योंकि operating system dot E X E file को समझता है, डॉट सी फाइल को नहीं। यानी ऑपरेटिंग सिस्टम को C language समझ में नहीं आएगी। तो हमने ये वाली फाइल बनाई क्यों? क्योंकि dot E X E file operating system dependent थी, उसकी लैंग्वेज सीखना भी मुश्किल थी। लेकिन ये लैंग्वेज इंडिपेंडेंट है तो C language में प्रोग्राम बनाना आसान है। यूजर फ्रेंडली वे में जैसे हम रियलिटी में लिखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल मुझे दो नंबर को ऐड करना है तो टू प्लस थ्री वैसे ही लिखा है जैसे कि हमने मैथ्स में लिखते हैं। लेकिन ई एक्स सी फाइल में हमें coding करनी है तो वहाँ हमें ज़ीरो वन की कुछ coding लिखनी पड़ती है, तो हमारे लिए ज़्यादा कन्वीनियंट होता है। इसलिए C language में प्रोग्राम बनाना ज़्यादा इजी है। लेकिन अब ज़रूरत है कि हम इसे सॉफ्टवेयर में तब्दील करें, क्योंकि डॉट सी फाइल सॉफ्टवेयर नहीं है, तो इसको हमें कन्वर्ट करने के लिए चलाना होता है एक सॉफ्टवेयर जिसका नाम है प्रोसेसर। प्रोसेसर सॉफ्टवेयर क्या करेगा, इसके प्रोग्राम में जितने भी स्टेटमेंट हैज से स्टार्ट हो रहे हैं उनको हैंडल करने का काम इस सॉफ्टवेयर का होता है। ये हम आगे की क्लास में पढ़ेंगे कि हैज से स्टार्ट होने वाले सिंबल किस काम के लिए बने होते हैं। हमारे प्रोग्राम में जितने हेडर का जिक्र होता है वो हेडर फाइल्स अलग से होती हैं जिन्हें हमने नहीं बनाया है। ये फाइल का कोड हमारे प्रोग्राम से जुड़ना इम्पोर्टेंट है। हमने अपनी इस प्रोग्राम में कुछ ऐसी लाइंस लिखी है जिनकी वजह से प्री प्रोसेसर हेडर फाइल के कंटेंट को हमारे फाइल में मिक्स कर देता है और एक नई फाइल बना देता है। ये नई फाइल हमारी फाइल जैसी है, सिर्फ हैज से स्टार्ट होने वाली फाइल यहाँ से हट चुकी है, उसकी जगह कुछ और स्टेटमेंट आ चुके हैं। तो बेसिकली प्री प्रोसेसर हैज से स्टार्ट होने वाली सभी स्टेटमेंट्स को हैंडल करता है और बहुत पॉपुलर स्टेटमेंट्स हैज से इंक्लूड वाले, जैसे हमने लिखा है hash include S T D I O dot H, तो ये एक कमांड है, इसका मतलब है S T D I O dot H का जो फाइल है उसको प्रोग्राम में जोड़ दो, तो pre processor hash include S T D O dot H वाली लाइन को हटा देगा और header file hash include S T D I O dot H में जो कुछ लिखा है वो आपके प्रोग्राम में शामिल कर देगा। इस तरह से वो कोड इंक्लूड हो जाएगा।
जो हेडर फाइल में लिखा हुआ है, ये जो फाइल बनी है प्री प्रोसेसर में बनाया है इसको, अब कंपाइलर सॉफ्टवेयर की मदद से इसको अब ट्रांसलेट करेंगे। कंपाइलर जो हमारे प्रोग्राम को ट्रांसलेट करके नई फाइल बना देगा, जिसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्ट फाइल। ये ऑब्जेक्ट फाइल किसी पर्टिकुलर ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से बना होता है, यानी मार्केट में कंपाइलर अलग अलग ऑपरेटिंग सिस्टम के हिसाब से अलग अलग आते हैं। कोई कंपाइलर आपके कोड को डॉस के हिसाब से कन्वर्ट करेगा तो कोई कंपाइलर लिनक्स के हिसाब से कन्वर्ट करेगा। कंपाइलर ने जो फाइल बनाई है इसको ऑब्जेक्ट फाइल बोलते हैं। इसका एक्सटेंशन डॉट ऑब्जेक्ट नोटिस करने वाली बात यह है कि जो नाम अपने इस फाइल का रखा है कंपाइलर, नाम वही रहेगा इस फाइल का भी। इसके बाद हमें ज़रूरी पड़ती है लाइब्रेरी फाइल्स की, लेकिन क्योंकि ऑब्जेक्ट फाइल से बहुत कुछ ऐसा लिखा है जो ऑपरेटिंग सिस्टम के समझ में नहीं आएगा और उनका मीनिंग लाइब्रेरी फाइल्स में हमेशा से लिखा हुआ है। इसको कुछ इस तरह समझें जैसे कि मान लीजिए हम एक बुक लेकर आते हैं और उसको रीड करते हैं, जिसमें कुछ ऐसे वर्ड्स मिले जिनका मीनिंग आप नहीं जानते, तो आप अपने डिक्शनरी का यूज करते हैं। वैसे ही ऑपरेटिंग सिस्टम को जिसका अर्थ समझ में नहीं आता है तो वो अर्थ लिखा है लाइब्रेरी फाइल्स में। लाइब्रेरी फाइल्स का कोड और ऑब्जेक्ट फाइल्स का कोड को लिंक करने के लिए हम एक सॉफ्टवेयर यूज करेंगे, दैट इज़ लिंकर। लिंकर हमारे ऑब्जेक्ट फाइल और लाइब्रेरी फाइल्स को कनेक्ट करके एक नई फाइल बना देगा, that is E X E file, और इस तरह से हमारा बन जाएगा सॉफ्टवेयर। तो हमारी सारी की सारी मेहनत डॉट सी फाइल बनाने में होगी, यानी हमें C language सीखनी होगी और C language में वो लिखना होगा जो हमें कंप्यूटर से कराना है। इसके बाद कुछ सॉफ्टवेयर की मदद से हम अपने प्रोग्राम को सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट कर देंगे। तो याद रखें, डॉट सी फाइल कोई सॉफ्टवेयर नहीं है, डॉट ई एक्स सी फाइल एक सॉफ्टवेयर है। आप डॉट सी फाइल बनाते हैं तो आपको pre processor, header file, compiler, linker, library files, इन सब की ज़रूरत पड़ती है। इसी कारण आप अपनी डॉट सी फाइल को कन्वर्ट करके ऑपरेटिंग सिस्टम के समझने वाली भाषा में ई एक्स सी फाइल में कन्वर्ट करा सकते हैं और ये बन गया आपका सॉफ्टवेयर। तो आप मुझे एक सवाल का जवाब दीजिए कि अगर आप अपने दोस्त को सॉफ्टवेयर देना चाहते हैं, कौन सा, सम डॉट ई एक्स ई, तो आप उसे क्या देंगे? राइट, आप उसे देंगे सिर्फ sum dot E X E file. क्या आपके दोस्त के कंप्यूटर में कंपाइलर सॉफ्टवेयर की ज़रूरत पड़ेगी? हो सकता है कुछ लोग सोच रहे होंगे कि हाँ पड़ेगी, लेकिन sum dot E X E file को चलाने के लिए कंपाइलर की ज़रूरत नहीं है। कंपाइलर का काम कुछ और है। कंपाइलर का काम हमारे कोड को ऑब्जेक्ट फाइल में कन्वर्ट करना है, लेकिन सम डॉट ई एक्स ई दे रहे हैं तो हम उसे ना कंपाइलर की ज़रूरत पड़ेगी और ना ही लिंकर की, ना ही प्री प्रोसेसर की, किसी सॉफ्टवेयर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ई एक्स ई फाइल का मतलब होता है एग्जीक्यूटेबल फाइल। तो ये फाइल का ऑपरेटिंग सिस्टम रन करा रही है।
आप प्रोग्रामर हैं, आपके पास प्री प्रोसेसर, कंपाइलर और लिंकर होना ही चाहिए ताकि आप अपने बनाए हुए प्रोग्राम को जो C language में लिखा है उसको सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट कर सकें।